नमस्ते, मैं हूं Payal Rohatgi और आज मैं आपके साथ बात करने वाली हूं कि कैसे मुझे लगता है कि संस्कृत जो एक समय की जनभाषा थी उसको फिर से रिवाइव करने की कोशिश करनी चाहिए। जी हाँ, क्योंकि हमने देखा कि कैसे KGB के कोई actor Yash को troll किया गया जब उसने और उसकी वाइफ ने कोई video बनाया in English thanking the makeup artist who made footprints of their newly born child, क्योंकि वो Kannada film industry के superstar हैं और उन्होंने video बनाया English में, the net people trolled him. तो मैं ये लोगों को सिर्फ इतना ही कहना चाहती हूँ कि आपस में लड़ना बंद करिए, चाहे आप Tamil बोलते हैं, Telugu बोलते हैं, Kannada बोलते हैं, गुजराती बोलते हैं, Punjabi बोलते हैं, चाहे आपको हिंदी नेशनल लैंग्वेज बनानी है या नहीं बनानी, मगर एक बात आपको समझ जानी चाहिए कि अंग्रेजी यानी English हमारी नेशनल लैंग्वेज नहीं बननी चाहिए, क्योंकि ये ऑब्वियसली अंग्रेज़ों की देन है। अगर हमें कोई लैंग्वेज को रिवाइव करना चाहिए और किस कोई लैंग्वेज को हमारे देश भारत की नेशनल लैंग्वेज बनाना चाहिए तो वो होनी चाहिए Sanskrit, क्योंकि Sanskrit is one of the oldest language और भारतीय संस्कृति से संस्कृत बहुत समय से जुड़ी हुई है। और ये मैं ऑब्वियसली आपके साथ इस बेसिस पे कह रही हूँ क्योंकि मैंने इसके बारे में इंफॉर्मेशन भी पढ़ी है, साथ-साथ में मैंने रिसेंटली SushmaSwaraj जी का एक video देखा जहां पे वो साउथ इंडिया एजुकेशन सोसाइटी में लेक्चर दे रही थी एंड अच्छी स्पीच द्वारा लोगों को समझा रही थी कि कैसे संस्कृत एक समय की भारतीय जनभाषा थी। एंड ऑब्वियसली आज हम ये कहते हैं साउथ इंडिया में कि हम हिंदी को हमारी नेशनल लैंग्वेज नहीं बनाएंगे। क्यों? क्योंकि हम नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया में डिवीजन लाना चाहते हैं and this is done by people who are anti Indian. तो मैं इन लोगों को सिर्फ इतना ही कहना चाहती हूँ, let's not fight between Hindi, Tamil, Telugu, Kannada, but let's try to make Sanskrit our national language, because ये बहुत ओ-, पुरानी लैंग्वेज थी, भारत से जुड़ी हुई लैंग्वेज थी और यही लैंग्वेज से ये सारी लैंग्वेजेस का उत्पन्न हुआ है, सारी लैंग्वेजेस उत्पन्न हुई है, चाहे वो Telugu हो, Tamil हो, Hindi हो, उर्दू हो, and we all should work towards making भारतीय संस्कृति से जुड़ी हुई Sanskrit लैंग्वेज को हमारे देश भारत की नेशनल लैंग्वेज। तो अब मैं आपके साथ कुछ इंफॉर्मेशन शेयर करूंगी जो मैंने उस video में सुना। वहां पे लेट SushmaSwaraj जी बात कर रही थी कि अगर Talking Computers बनते हैं तो Talking Computers कौन सी लैंग्वेज में बनेंगे। हम सब ऑब्वियसली एक्सपेक्ट करते हैं कि आंसर होगा English, क्योंकि हम सबको ब्रेन वॉश किया गया है, चाहे हम साउथ इंडियंस हो या नॉर्थ इंडियंस हो, कि English is a universal language, क्योंकि अंग्रेज तो चले गए मगर 70 साल से हमारे अंदर एक you know slave mentality छोड़ के चले गए, जहाँ पे हमें लगता है कि जो चीज़ हमारी है वो इतनी अप टू द मार्क नहीं है, मगर जो चीज़ वेस्ट की है वो बहुत ज़्यादा अप टू द मार्क है। एंड हम सब ये कॉलोनियल माइंडसेट से अभी तक गुजर रहे हैं, इसलिए ऑब्वियसली English को हम नेशनल लैंग्वेज you know बनाने के लिए जद्दोजहद करेंगे, मगर संस्कृत को नेशनल लैंग्वेज बनाने के लिए इतनी मेहनत नहीं करेंगे। तो लेट्स टॉक ऑन फैक्ट्स, क्योंकि संस्कृत एक you know, एक कहा जाता है एक वैज्ञानिक भाषा भी है। मैं ये कैसे कह रही हूँ इसके ऊपर मैं आती हूँ, मगर उसके पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल देना चाहती हूँ English लैंग्वेज के अंदर। English लैंग्वेज के अंदर एन ओ नो और के एन ओ डब्ल्यू नो दोनों को सेम प्रोनाउंस किया जाता है, मगर एक एन ओ का मतलब है ना और दूसरे के एन ओ डब्ल्यू का मतलब है समझना। तो ऑब्वियसली ये दोनों शब्द का मतलब अलग है, मगर दोनों शब्द का प्रोनाउंसिएशन सेम है। तो English में टॉकिंग कंप्यूटर बनाना इतना ज़्यादा फायदेमंद नहीं होगा, क्योंकि English as a language has lot of defects. मगर ऑब्वियसली हमको सत्तर साल से आ, अंग्रेज रूल तो नहीं करते हुए आ रहे थे, वो ऑब्वियसली उसके पहले हमें रूल करते हुए आ रहे थे, मगर अंग्रेज़ों के पट्टू हमें रूल करते हुए आ रहे थे, जिसकी वजह से ऑब्वियसली हमारे दिमाग में ये बात डाल दी गई है कि English is a better language universally to get accepted all over the world, जबकि हमारी पहचान संस्कृत से होनी चाहिए, because वो हमारी भारतीय संस्कृति से जुड़ी हुई है। तो अब हम बात करते हैं कि संस्कृत में शब्दों के अपार भंडार है और रचनाकार अपने व्यक्तित्व के हिसाब से उन्हें चुन सकता है। रामायण में कहा गया है कि जब भगवान राम लंकेश पर विजय पाने के लिए लंका जाते हैं तो वो भगवान शंकर की आराधना करते हैं। वो स्तुति जिसमें वो आराधना करते हैं उसे रामचरितमानस में रुद्राष्टकम के नाम से जाना जाता है। उसी समय रावण भी भगवान शंकर की आराधना करते हुए एक स्तोत्र रचते हैं और उस स्तोत्र का नाम है शिव तांडव। तो आप दोनों स्तोत्र के शब्द अगर सुनेंगे तो आपको दोनों इंसानों की व्यक्तित्व के बारे में पहचान हो जाएगी कि कौन सा स्त्रोत भगवान राम से जुड़ा हुआ है और कौन सा स्त्रोत रावण से जुड़ा हुआ है, क्योंकि उस समय जब भगवान राम जीवित थे पृथ्वी पर तो लोग उन्हें इंसान ही समझते थे, मगर वो भगवान थे, मगर उनके व्यक्तित्व के बारे में हमें पहचान हो जाती है जब हम वो स्त्रोत के शब्द सुनते हैं। और रावण जो भी उस समय का एक खराब इंसान था, उसके व्यक्तित्व की भी पहचान हो जाती है जब हम वो स्त्रोत सुनते हैं। तो दोनों स्रोत के शब्द दोनों के व्यक्तित्व से मिलते हैं और यही संस्कृत की खूबसूरती है।
दूसरा example about the beauty of Sanskrit and the fact that Sanskrit is a scientific language. Sanskrit के एक रचनाकार है दंडी, जिनका एक नाटक है दश कुमार चरित्रम, जहां पे दस राजकुमारों की कथा है। एक कथा आती है जहां पे राजकुमार विश्रुत के बारे में you know बातचीत की जाती है। राजा राजकुमार विश्रुत शिकार करने के लिए जब जंगल जाते हैं तब उनके निचले होठ पे you know तीर लग जाती है। इसके बाद जितने भी संवाद विश्रुत बोलता है उसमें दंडी कहीं भी उन्हें ओष्ठान का प्रयोग नहीं करवाते। Now what is ओष्ठान? Because राजकुमार विश्रुत के लोअर लिप में कट हो जाता है, वो ओष्ठान का प्रयोग नहीं कर सकते, इसलिए दंडी जो रचनाकार थे ऑफ this नाटक दश कुमार चरित्रम, वो उनसे ओष्ठान नहीं बुलवाते उनके स्पीच में। ओष्ठान है प फ ब भ म, और यह दो होठों के मिलने से ही बोले जा सकते हैं। यह पवर्ग ओष्ठान है, इसलिए कहीं भी पूरे नाटक में इस घटना के होने के बाद राजकुमार विश्रुत से यह पवर्ग ओष्ठान नहीं बुलाए गए, और यह है संस्कृत की विज्ञानता। This is the second example of the benefits and the advantages of using Sanskrit. लेकिन आजकल लोग ऑब्वियसली कहते हैं कि संस्कृत बोलचाल की भाषा नहीं बन सकती। शायद इससे बड़ी अज्ञानता की बात और कोई नहीं हो सकती। संस्कृत जनभाषा रही है। अनपढ़ लोग जो विद्यालय नहीं गए वो भी संस्कृत भाषा का उच्चारण करते थे। राजा भोज का एग्जाम्पल अब मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। राजा भोज के काल में एक इंसिडेंट था जहां राजा भोग भोज अपनी प्रजा का हालचाल जानने के लिए जंगल जा रहे थे। जब वो जंगल जा रहे थे तब उनके सामने एक लकड़हारा आ गया। उसने लकड़ी काट कर अपने सिर पर रखी थी और उसे पसीना आ रहा था। राजा ने लकड़हारा को देखकर संस्कृत में पूछा कि क्या यह भार तुम्हें कष्ट पहुंचा रहा है? And in Sanskrit he said किंते भारम भादति। नाउ भाद शब्द इज एक ऐसा धातु जो परस्मय पदी चलता नहीं है परंतु आत्मनय पदी चलता है। संस्कृत में दो तरीके के धातुएं होते हैं। तो परस्मय पदी चलता जब शब्द भाद है तो उसे हम बुलाते हैं एज भादती, भादत, भादंती। जब आत्मन्य पद ये शब्द भाद चलता है तब हम उसे पुकारते हैं एज बाधते, बाधेते एंड भादंते। सो बाध शब्द आत्मन्य पद में है।
यह इंफॉर्मेशन ऑब्वियसली मेरे को भी आज मिली और मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो जब राजा भोज ने लकड़हारा से पूछा कि कितने किनते भारम भादती, apparently the लकड़हारा got offended and he said कि मुझे भार से कष्ट नहीं हो रहा जितना आपके बाध शब्द के गलत उच्चारण से। So SushmaSwaraj ji, the late SushmaSwaraj ji was talking in South India Education Society and वो लोगों को कह रही थी कि किस तरह से संस्कृत एक समय भारत की जनभाषा थी। आज के समय ऑब्वियसली संस्कृत सिर्फ कर्मकांड की भाषा बन गई है एंड एक समय उसका था जब वो लोगों में एक फ्लुएंट लैंग्वेज की तरह यूज की जाती थी। वो ऑब्वियसली ये भी चाहती थी कि साउथ इंडिया एजुकेशन सोसाइटी ऐसे लोगों को बिल्ड करे जो कंप्यूटर के साथ साथ संस्कृत लैंग्वेज के विद्वान भी हो। तो जब टॉकिंग कंप्यूटर की बातचीत हो तब Talking Computers in Sanskrit की बातचीत हो और ऐसे लोग हो साउथ इंडिया एजुकेशन सोसाइटी से जो इस चीज का इन्वेंशन कर सके, क्योंकि we have to be proud of our uniqueness, we can not be ashamed of our uniqueness. मगर ऑब्वियसली 70 साल से the governments which have been ruling India have been pappus of these अंग्रेज, जो ऑब्वियसली जब भारत को रूल करते थे तो हमारे अंदर ये थॉट प्रोसेस रख गए कि हम वेस्ट से कहीं ना कहीं कम है, मतलब we are not at par और we are not equal to what the west is, जो एक गलत थॉट प्रोसेस है। भारतीय संस्कृति में संस्कृत विश्व की बहुत पुरानी लैंग्वेज है और हम सब, चाहे हम नॉर्थ इंडियंस हो या साउथ इंडियंस, हम सबको वर्क करना चाहिए towards making Sanskrit our national language and not fighting among ourselves कि भैया Tamil को बनाओ, Telugu को बनाओ, Kannada को बनाओ, Hindi को बनाओ। Let's make Sanskrit the national language of Bharat. नमस्कार।